हे गाइस, आज के इस ट्यूटोरियल में हम डिस्कस करने वाले हैं nested if-else statement को। तो लेट्स स्टार्ट। ओके, तो nested if को समझने के लिए पहले हम एक सिनेरियो डिस्कस करते हैं। लेट्स से आपको एक UPI ट्रांजैक्शन करना है। लेट्स से आप बैंक बैलेंस चेक कर रहे हैं या इवन बेटर आप किसी को uh, कुछ पेमेंट कर रहे हैं, आप एक ट्रांजैक्शन कर रहे हैं। तो फॉर अ कंप्लीट और अ ट्रांजैक्शन और फॉर अ सक्सेसफुल ट्रांजैक्शन आपकी दो कंडीशन नेसेसरी है कि वो आपकी सही होनी चाहिए। पहली जो कंडीशन आपके पास होगी वो होगी आपकी UPI पिन। आप जो UPI पिन एंटर करेंगे वो पिन सही होना चाहिए। अगर इन केस आपने जो UPI पिन अपना एंटर किया और वो पिन आपका गलत है तो आपका जो ट्रांजैक्शन है वो फेल हो जाएगा, बिकॉज बिना UPI पिन के तो आपका ट्रांजैक्शन फॉरवर्ड नहीं हो सकता। तो अगर आपका पिन गलत है तो आपका ट्रांजैक्शन कभी भी प्रोसेस नहीं होगा, वो फेल हो जाएगा। तो फर्स्ट कंडीशन जो आपकी सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपका UPI पिन जो आप एंटर करेंगे वो करेक्ट होना चाहिए। तो इन केस अगर आप जैसे UPI पिन एंटर करते हैं और ये करेक्ट होता है तभी आपका ट्रांजैक्शन आगे बढ़ सकता है। अब इस कंडीशन के बाद एक कंडीशन और आती है फॉर अ सक्सेसफुल ट्रांजैक्शन कि आपको अगर कोई ट्रांजैक्शन सक्सेसफुली करना है तो सेकंड कंडीशन ये मीट आपकी होनी चाहिए कि आप जो ट्रांजैक्शन कर रहे हैं जिस अमाउंट का, आपके अकाउंट में उतना बैलेंस होना चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल आप अगर कोई ऐसी अमाउंट का ट्रांजैक्शन कर रहे हैं जो आपके अकाउंट बैलेंस से ज्यादा है, आपके अकाउंट में जो बैलेंस है उससे ज्यादा अमाउंट का अगर आप ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल आप ट्रांजैक्शन कर रहे हैं 7500 का और आपके अकाउंट में बैलेंस है ओनली 5000, तो इस केस में भी आपका जो ट्रांजैक्शन है वो डिक्लाइन हो जाएगा, आपका ट्रांजैक्शन फेल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपके पास में सफिशिएंट बैलेंस नहीं है आपके अकाउंट में। आपका पिन सही है, आपने पिन बिल्कुल सही एंटर किया है, बट आप जितने अमाउंट का ट्रांजैक्शन करना चाहते हैं उतना आपके अकाउंट में बैलेंस ही नहीं है। तो सक्सेसफुल ट्रांजैक्शन के लिए सेकंड चीज आपको क्या नीड है कि आप जिस अमाउंट का ट्रांजैक्शन कर रहे हैं एटलीस्ट उतना बैलेंस आपके अकाउंट में होना चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप ट्रांजैक्शन कर रहे हैं 2500 रुपीज का और आपके अकाउंट में बैलेंस है 5000 रुपीज, तो इस केस में आपका ये ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल होगा। आपका जो आप ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, जिस भी आप आईडी को पेमेंट कर रहे हैं, वो पेमेंट सक्सेसफुल होगी। तो यहाँ इस सिनेरियो में एक्चुअल में क्या हो रहा है, आपकी सबसे पहले एक मेजर या पेरेंट कंडीशन चेक हो रही है, दैट इज आपका UPI पिन सही होना चाहिए।
अगर UPI पिन आपका गलत है तो ट्रांजैक्शन आगे बढ़ेगा ही नहीं, आपका कुछ किसी भी और चीज का कोई मतलब नहीं रहता। बट अगर आपका UPI पिन सही है तो फिर एक सेकेंड कंडीशन आपके पास में आती है, दैट इज जो ट्रांजैक्शन अमाउंट है उतना बैलेंस आपके अकाउंट में होना चाहिए। तो यहाँ इस पर्टिकुलर केस में क्या हो रहा है कि आप एक कंडीशन के ट्रू होने के बाद में उसके अंदर आप दूसरी कंडीशन को टेस्ट कर रहे हो। ऐसी सिचुएशंस को हैंडल करने के लिए आप nested if-else का यूज करते हो। Nested if statement जैसे नाम से ही समझ आ रहा है, एक if statement के अंदर दूसरा कोई if statement का होना, इसे आप nested if statement बोलते हो। यहां पर आपकी एक स्टेटमेंट, जैसे अगर हम इफ की बात करें तो उस if statement के अंदर आपको एक पूरा के पूरा if-else का पोर्शन मिल सकता है और सेम चीज ये एल्स वाले पार्ट में भी पॉसिबल है। आप एक इफ के अंदर दूसरा इफ लगा सकते हैं। इन जनरल जब हमें मल्टीपल कंडीशंस को टेस्ट करना होता है वन आफ्टर अनदर, एक कंडीशन सही है अब उसके अंदर हमें और कंडीशन चेक करनी है, या एक कंडीशन गलत है अब हमें उसके अंदर कोई दूसरी कंडीशन चेक करनी है, जब हमें ऐसा multiple conditions one after another compare करने होते हैं या चेक करने होते हैं, उस कंडीशन में हम nested if-else का यूज करते हैं। यहां पर सबसे पहले जो आपकी पेरेंट कंडीशन होती है, मतलब जो बाहर वाली मेन जो आपकी सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन होती है वो चेक होती है, जैसे फॉर एग्जांपल UPI पिन, और अगर वो कंडीशन चेक होने के बाद फिर आपकी कोई सब कंडीशन चेक होती है, दैट इज फॉर एग्जांपल जैसे अभी हमने डिस्कस किया कि आपका ट्रांजैक्शन अमाउंट, तो यहाँ पर एक कंडीशन पहले आपकी पेरेंट कंडीशन चेक होती है और उसके बाद आपकी जो सब कंडीशन होती है उसको इवेल्युएट या टेस्ट किया जाता है। कुछ इस तरीके से आपका ये nested if-else जो होता है ये काम करता है। इसको समझने के लिए चलिए हम इसका एक सिंटैक्स देखते हैं कि किस तरीके से चलेगा। ये हमारा एक सिंपल हमने if-else लगाया, यहाँ ये हमारा इफ है, ये हमारी कंडीशन वन है, ये इफ का पोर्शन स्टार्ट और यहाँ से ये एल्स, सिंपल। अब यहाँ पर इस इफ पोर्शन के अंदर अगर हम एक पूरा if-else और बना दें, जैसे यहाँ पे हमने लिया इफ कंडीशन टू, ये इसका कोड है, code section A, else code section B. और अगर आपकी नीड है तो आप इस एल्स पार्ट में भी पूरा एक if-else लगा सकते हैं कुछ इस तरीके से, दैट इज इफ कंडीशन थ्री, इस कंडीशन थ्री के अंदर हमने दिया हुआ है कोड सेक्शन सी और इसके एल्स पार्ट में हमने दिया हुआ है कोड सेक्शन डी। यहाँ पर ये बात ध्यान रखनी है कि ये जो if-else है ये साथ ही आएगा, ऐसा नहीं करना है कि इफ के अंदर आपने इफ ब्लॉक बना दिया और एल्स के अंदर एल्स पार्ट होगा, बिकॉज हमने इससे पहले डिस्कस किया हुआ है कि if-else हमेशा पेयर में काम करते हैं। तो यहाँ पर अगर आपने कंडीशन टू के रिगार्डिंग आपको एल्स पार्ट की जरूरत है तो वो इसके साथ ही आएगा आपकी ये वाले इफ के अंदर। तो ये कुछ इस तरीके का सपोज हमने कोड किया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये nested if statement है, यहाँ इफ के अंदर हमने एक पूरा if-else का पार्ट लगाया हुआ है और यहाँ एल्स में भी आपने if-else का पोर्शन लगाया हुआ है। ये कंप्लीटली हमारी नीड पे डिपेंड करता है। अगर आपको लगता है कि आपको इफ वाली कंडीशन के ट्रू होने के बाद में if-else की जरूरत है तो आप यहाँ पे इसे लगाएंगे। आपको लगता है एल्स पार्ट में आपको ऐसी कोई नीड नहीं है तो यहाँ इस if-else को लगाने की जरूरत नहीं है। तो ये कंप्लीटली हमारी नीड पे डिपेंड करता है कि हमें किस टाइप का स्ट्रक्चर चाहिए। अब ये काम कैसे करता है इसको हम देखते हैं। देखिए, सबसे पहले हमारा जब Program रन होगा और हमारे Program का कंट्रोल आएगा सबसे पहले इस if statement पे, और यहां पर ये कंडीशन वन को इवेल्युएट करेगा। अब ये कंडीशन सपोज ट्रू है, अगर ये कंडीशन वन हमारी ट्रू है तो हमको पता है कि अगर इफ के साथ में कंडीशन ट्रू होती है तो इफ का पोर्शन रन होता है, एल्स का पोर्शन स्किप हो जाता है। तो हमारे Program का कंट्रोल इस इफ के अंदर एंटर करेगा। अंदर जैसे ही हमारे Program का कंट्रोल आएगा तो यहां इसे फिर से एक इफ मिलेगा और यहां पर ये अब कंडीशन टू को टेस्ट करेगा। सेकंड कंडीशन को इवेल्युएट करने पे सपोज आपकी सेकंड कंडीशन ट्रू निकलती है तो अब आपके Program का कंट्रोल इस इफ के अंदर आएगा और ये जो कोड सेक्शन ए है इसको एग्जीक्यूट करेगा। यहां पर अब बिकॉज इसका इफ पोर्शन चल चुका है तो इसका एल्स पोर्शन रन नहीं होगा और ये वाला एल्स पोर्शन तो वैसे ही रन नहीं होगा क्योंकि आपने यहाँ पे इस इफ कंडीशन ये ट्रू है, दैट्स वाई हम इसके अंदर आए हुए हैं। अब इन केस अगर आपने ये जो सेकंड कंडीशन टेस्ट की है ये फॉल्स है, ये गलत है, तब क्या होगा, इस इफ का एल्स वाला पोर्शन पे हमारे Program का कंट्रोल जाएगा और हमारा ये कोड सेक्शन बी रन होगा। आपको ये वाला जो भी यहाँ पे कोड होगा वो रन होके मिलेगा। अब इन केस जो कंडीशन वन हमारी थी अगर ये फॉल्स होती है, ट्रू होगी तो यहां अंदर जाएगा, कंडीशन टू को टेस्ट करेगा। अगर सपोज ये कंडीशन फॉल्स है तो क्या होगा, इस इफ का एल्स पार्ट रन होगा। तो हमारे Program का कंट्रोल डायरेक्ट कहां जाएगा, इस इफ के ये वाले एल्स पार्ट पे जाएगा और यहां पर इसे एक कंडीशन मिलेगी named as condition number three. अब ये कंडीशन नंबर थ्री इवेल्युएट की जाएगी। कंडीशन नंबर थ्री के इवेल्युएशन पे सपोज इसका रिजल्ट आता है ट्रू, तो कंडीशन अगर ट्रू है तो कौन सा कोड रन होगा, कंडीशन के साथ वाला, इफ के साथ वाला, तो आपका कोड सेक्शन थ्री रन होगा। कोड सेक्शन सी जो हमने बनाया हुआ है ये एग्जीक्यूट होगा। इन केस अगर कंडीशन नंबर थ्री के इवेल्युएशन पे वो फॉल्स होती है तो क्या होगा, इसका एल्स पार्ट रन होगा और आपका कोड सेक्शन डी इवेल्युएट होगा। तो इस तरीके से हमारा ये nested if else का पूरा स्ट्रक्चर काम करता है। आप सबसे पहले अपनी पेरेंट कंडीशन टेस्ट करते हो, पेरेंट कंडीशन की टेस्टिंग के बाद उसके रिजल्ट पे अगर वो ट्रू है तो हम फिर इफ के अंदर के if-else को एग्जीक्यूट करेंगे और अगर वो फॉल्स है तो हम एल्स के अंदर के if-else को एग्जीक्यूट करेंगे और वहां पे भी if-else उसी मैनर में एग्जीक्यूट होगा जैसे if-else एक्चुअली आप एग्जीक्यूट करते हो। अगर कंडीशन ट्रू है तो इफ के साथ का पोर्शन रन होगा और अगर कंडीशन फॉल्स है तो आपके एल्स के साथ का पोर्शन रन होगा। तो इस तरीके से हमारा ये पूरा if-else का स्ट्रक्चर वर्क करता है। चलिए इसको बेटर अंडरस्टैंड करने के लिए हम इसे एक एग्जांपल की हेल्प से समझने की कोशिश करते हैं। ओके, तो अभी हमने जो सिनेरियो डिस्कस किया था UPI पिन एंड ट्रांजैक्शन वाला, हम इसी को यहाँ इंप्लीमेंट करने की कोशिश करते हैं थोड़े सिंपलर वे में। तो सबसे पहले यहाँ पर हमारी जो स्टैंडर्ड हेडर फाइल है सी की, सबसे पहले वो आएगी, that is S T D I O dot H. इसके बाद लेट्स से हमारा मेन फंक्शन आएगा, तो यहाँ ये हमारा मेन फंक्शन आ गया, रिटर्न जीरो। ओके, अब यहाँ पर लेट्स से जो UPI पिन है और जो बैलेंस है उसे हम एक कांस्टेंट मान के चलते हैं, एक वेरिएबल में हम कुछ वैल्यू खुद से एज्यूम कर लेते हैं। लेट्स से जो हमारी UPI पिन है तो हम लिखते हैं UPI पिन, ये हमने वेरिएबल बनाया और हमने पिन कंसीडर करी कि पिन है फोर थ्री टू फाइव, ये UPI पिन है। एंड लेट्स से आपका जो बैलेंस है अकाउंट में वो है लेट्स से फाइव थाउजेंड। तो ये हमने माना है कि हमारे अकाउंट में फाइव थाउजेंड का बैलेंस है और जो UPI है हमारे अकाउंट की वो है फोर थ्री टू फाइव। अब इसके बाद हमें दो वेरिएबल्स की और ज़रूरत है। एक हम लेंगे लेट्स से एंटर्ड पिन, ये हम यूजर से जब हमारा Program रन होगा तो हम पिन एंटर कराएंगे, तो एंटर्ड पिन। और इसके अलावा हम एक वेरिएबल ले लेते हैं लेट्स से ट्रांजैक्शन अमाउंट, तो जितने का भी ट्रांजैक्शन करना है वो अमाउंट हम इस वेरिएबल में स्टोर करेंगे। अब इसके बाद लेट्स से सबसे पहले हम यूजर से बोलते हैं कि आप अपना पिन एंटर करें, तो हम मैसेज देंगे let's say enter your UPI pin, ये हमने मैसेज दिया। With the help of scanf function हम यूजर से वो पिन एंटर करा लेंगे, let's say percent D M percent entered pin, तो जो भी यूजर पिन एंटर करेगा उसे हमने एंटर्ड पिन वेरिएबल में स्टोर करा लिया है। अब इसके बाद हमको यहाँ पे चेक करना है, सबसे पहली चीज आपको क्या चेक करनी है, that is if entered pin is equal equal to UPI pin. आपने जो यूजर ने पिन एंटर करी है वो UPI पिन जो एक्चुअल आपका UPI पिन है उसके इक्वल है या नहीं। अगर उसके इक्वल है तो ट्रांजैक्शन आगे बढ़ेगा, अगर नहीं है इक्वल तो ऑब्वियस सी बात है ट्रांजैक्शन फेल होगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा इसको सिंपल, सिंपल रखने के लिए कुछ इस तरीके से हम लेंगे, लेट्स से एल्स, और यहाँ पर हम लिख देंगे let's say transaction fail and incorrect pin.
बिकॉज आपकी पिन इनकरेक्ट है तो आपका ट्रांजैक्शन फेल है। ऑब्वियस सी बात है, देखिए यहाँ पे ये इफ कंडीशन टेस्ट होगी, अगर ये कंडीशन ट्रू है तो प्रोग्राम का कंट्रोल इस इफ के अंदर चला जाएगा। अगर ये कंडीशन फॉल्स है तो डेफिनेटली ये एल्स में आएगा और यहाँ पर इसे क्या प्रिंट होके, हमें क्या प्रिंट होके मिलेगा यूजर को कि transaction failed because of incorrect PIN. अब अगर इस इफ के अंदर हम आते हैं, मतलब आपका जो UPI पिन है वो सही है, अब ट्रांजैक्शन अमाउंट की बारी है, तो यहाँ पे ही लेट्स से हम एक मैसेज देते हैं यूजर को, let's say enter transaction amount. तो यहाँ पर आपका आएगा enter transaction amount and then आप स्कैनएफ फंक्शन की हेल्प से जो भी ट्रांजैक्शन अमाउंट है हम उसे एंटर करा लेंगे। लेट्स से ट्रांजैक्शन अमाउंट नाम के वेरिएबल में हमने इसे स्टोर करा लिया। अब हमारे पास ट्रांजैक्शन अमाउंट आ चुका है। सक्सेसफुल ट्रांजैक्शन के लिए आप क्या कंडीशन नेसेसरी है कि आपके अकाउंट में उतना बैलेंस होना चाहिए जितने का आप ट्रांजैक्शन करना चाहते हैं। तो यहाँ पर इसको कंफर्म करने के लिए आप क्या करेंगे, आप एक कंडीशन टेस्ट करेंगे, that is let's say transaction amount will be smaller than equal to balance. जो भी आपका ट्रांजैक्शन अमाउंट है it must be less than और equal to your balance, bank balance के उतना होना चाहिए, उससे कम होना चाहिए या उसके उसके बराबर होना चाहिए। उससे ज्यादा होगा तो ट्रांजैक्शन फेल है। तो यहाँ इस इफ में हम क्या करेंगे, हम कंडीशन लगाएंगे, दैट इज इफ अगर ये कंडीशन आपकी ट्रू है तो हम यहाँ मैसेज देंगे let's say printf transaction successful, कुछ इस तरीके से। और इन केस अगर जो अमाउंट आपने डाला हुआ है वो उतना आपके अकाउंट में बैलेंस नहीं है तो आप मैसेज देंगे लेट्स से आपका ट्रांजैक्शन होगा फेल, तो हम मैसेज देंगे ट्रांजैक्शन फेल्ड एंड इंफॉर्मेशन देंगे कि क्यों फेल हुआ है, that is insufficient balance and that's it. तो ये हमारा एक कंप्लीट प्रोग्राम है जिसमें हमने nested if else का यूज किया हुआ है। यहाँ पर आप यूजर से सबसे पहले उसका UPI पिन एंटर कर रहे हैं। UPI पिन हमने यहाँ पे एज्यूम किया हुआ है कि हमारा UPI पिन है 4325 और जो अकाउंट बैलेंस है वो है 5000। सबसे पहले आप यूजर से पिन लेंगे, जो पिन है उसे आप कंपेयर करेंगे अपने UPI पिन से। अगर वो गलत है तो सीधा आपका एल्स में प्रोग्राम जाएगा और आपको मैसेज आएगा ट्रांजैक्शन फेल्ड। इन केस आप अगर पिन सही एंटर करते हैं देन यूजर से ट्रांजैक्शन की अमाउंट पूछी जाएगी।
ट्रांजैक्शन अमाउंट यूजर से एक्सेप्ट की जाएगी और ये चेक किया जाएगा कि आपने जो ट्रांजैक्शन अमाउंट डाला है वो बैलेंस के से लेस या उसके इक्वल है या नहीं। दैट मींस कि आपके अकाउंट में उतना बैलेंस है या नहीं कि आप वो ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। अगर ये कंडीशन अचीव होती है तो आपको मैसेज आएगा ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल, मतलब ट्रांजैक्शन हो गया। और इन केस अगर ये कंडीशन फॉल्स होती है तो आपको मैसेज आएगा that is transaction failed due to insufficient balance. तो ये हमारा एक कंप्लीट Program है। चलिए इसे रन करके देखते हैं कैसे काम कर रहा है ये। सबसे पहले ये हमसे पिन एंटर करने के लिए बोल रहा है, तो जैसे फर्स्ट टाइम हम इसे रन कर रहे हैं तो हम पिन गलत एंटर कर रहे हैं। लेट्स से फोर वन वन थ्री ये हमने पिन एंटर किया। जैसा कि हम देख सकते हैं हमारा जो UPI पिन हमने एज्यूम किया है वो है फोर थ्री टू फाइव और हमने यहाँ पे पिन कुछ और डाला है। जैसे ही आप इसे एंटर करेंगे आपको तुरंत एक मैसेज आएगा that is transaction failed incorrect PIN. ऐसा क्यों हुआ है? क्योंकि आपकी ये जो मेजर, ये जो पेरेंट इफ कंडीशन है ये गलत हो गई है, तो इसका एल्स पोर्शन रन हो रहा है और आपने जो यहाँ मैसेज दिया है वो आपको यहाँ प्रिंट होके आ रहा है। इस इफ के अंदर आपके Program का कंट्रोल एंटर ही नहीं हुआ। Let's let's run it again. हम इसे एक बार फिर एग्जीक्यूट करते हैं। अब यहाँ पर ये हमसे पिन पूछ रहा है, हमने पिन वही एंटर करी जो हमने एज्यूम करी है, दैट इज फोर थ्री टू फाइव, और एंटर किया। अब ये आपसे पूछ रहा है कि आप ट्रांजैक्शन अमाउंट एंटर करिए। आपकी ये कंडीशन जो आपने यहाँ दी हुई है ये कंडीशन आपकी ट्रू है, दैट्स वाई Program का कंट्रोल इस इफ के अंदर एंटर हुआ है और आपसे ये पूछ रहा है ट्रांजैक्शन अमाउंट के लिए। यहाँ पर आप एज्यूम कर रहे हैं आपका बैलेंस है फाइव थाउजेंड रुपीज। मैं यहाँ पे हम फिलहाल यहाँ पर इस बैलेंस से कुछ ज्यादा अमाउंट डालते हैं। लेट्स से हमने हम ट्रांजैक्शन करना चाहते हैं सेवन थाउजेंड रुपीज का। अब जैसे ही आप ये अमाउंट डालेंगे आपको तुरंत मैसेज आएगा transaction failed due to insufficient balance. ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि आपकी ये वाली जो आपने nested if की कंडीशन लगाई हुई है ये इवेल्युएट होगी। आपने अमाउंट डाला है सेवन थाउजेंड, आपके पास बैलेंस है फाइव थाउजेंड, तो ये कंडीशन फॉल्स है, दैट्स वाई कंट्रोल इसके एल्स पार्ट में जाएगा और आपको मैसेज आएगा transaction failed insufficient balance. Successful transaction कैसे होगा या किस कंडीशन में होगा? जब आपका UPI पिन सही होगा दैट इज फोर थ्री टू फाइव और जो हम ट्रांजैक्शन अमाउंट जो होगी वो बैलेंस से कम होगी, मतलब आपके पास उतना बैलेंस हो जितने का आप ट्रांजैक्शन करना चाहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल फोर्टी टू हंड्रेड, इस पर्टिकुलर केस में अगर आप एंटर करेंगे तो आपको मैसेज आएगा ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल। ऐसा क्यों? क्योंकि ऑब्वियस सी बात है आपने पिन डाली हुई है, तो ये जो आपने पिन यहाँ पर एंटर की है इस पर्टिकुलर केस में जो आपने यहाँ पे पिन एंटर की हुई है, ये पिन आपकी बिल्कुल वही पिन है, सेम पिन है जो आप एज्यूम करके चल रहे हैं, दैट मीन्स ये आपकी UPI पिन है। इसलिए आपका ये जो पहला कंडीशन है ये बिल्कुल सही होगा, ये ट्रू होगा। जैसे ही आपकी ये कंडीशन ट्रू होगी हमारे Program का कंट्रोल इस स्टेटमेंट से अब अंदर आएगा बिकॉज हमने जो UPI पिन एंटर किया हुआ है और जो हमने पिन यहाँ एज्यूम किया है ये सेम है, दैट्स वाई ये कंडीशन हमारी ट्रू होगी। इसके बाद हम अंदर आएंगे एंटर ट्रांजैक्शन अमाउंट, तो यहाँ पर हमने जो ट्रांजैक्शन अमाउंट माना हुआ है दैट इज 4200, और जो हम बैलेंस अज्यूम करके चल रहे हैं हमारे अकाउंट में बैलेंस कितना है 5000 रुपीज। तो ऑब्वियस सी बात है ये जो सेकंड कंडीशन है ये भी हमारी ट्रू होगी। तो हमें इस इफ के अंदर जो आपने स्टेटमेंट्स दिए होंगे वो एग्जीक्यूट होंगे और हमें मैसेज आएगा ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल। तो कुछ इस तरीके से हमारा ये nested if else statement काम करता है। यहाँ पर आपको जहां पे नीड है, जैसे इस पर्टिकुलर केस में हमें इस इफ के अंदर if-else की जरूरत थी तो हमने यहाँ लगाया है। अगर आप कोई ऐसा Program बना रहे हैं कि आपको इफ के अंदर नहीं आपको एल्स पार्ट में जरूरत है तो आप एल्स पार्ट में if-else लगा सकते हैं। अगर सिर्फ इफ की जरूरत है तो सिर्फ इफ अकेला भी यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपनी नीड के अकॉर्डिंग एक इफ के अंदर आप nested if else और if-else use easily कर सकते हैं। तो आज के इस Tutorial में बस इतना ही। नेक्स्ट Tutorial में हम हमारे control statements को कंटिन्यू करेंगे।